Hi guys, कैसे हो आप लोग? I hope सभी बच्चे काफी अच्छे होंगे और सभी की पढ़ाई बिल्कुल जोरों शोर से चल रही होगी। जैसे कि आपको पता है कि यार अब हमारे mid term exams में महीना भी नहीं बचा है और आपको ये भी पता है कि मतलब मिनिमम सात चैप्टर्स हर एक बच्चे के आ रहे हैं। जितना हमने पोल कंडक्ट कराया था, जितना मुझे कमेंट्स के थ्रू पता चला, तो मुझे यही पता चला कि यार सेवन चैप्टर्स तो सभी के आ रहे हैं। कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनका रे ऑप्टिक्स भी आ रहा है और ई एम वेव्स यानी एट्थ चैप्टर भी आ रहा है। अभी एट्थ तो बहुत छोटा चैप्टर है, यानी कि एक दिन का चैप्टर भी नहीं है, लेकिन हाँ रे ऑप्टिक्स में कुछ कुछ बात है। तो पहली बात तो आप मुझे कमेंट करके ये बताओ, यहां पर भी जितने भी कोई अगर नया बच्चा आ रहा है कि आपके पेपर में कितने चैप्टर्स तक आ रहे हैं, सात आ रहे हैं कि रे ऑप्टिक्स भी आ रहा है, ठीक है ना। अब ये वीडियो किस टॉपिक पर रहने वाला है, तो यार इस एक वीडियो में मैं आप लोगों को एक छोटी सी strategy सॉर्ट ऑफ बताने वाला हूं। पहले तो आप ये समझो, कभी भी कोई चीज स्टार्ट करते हैं तो हमें ये बात के बारे में पता रहना चाहिए कि भाई आपका पेपर कितने मार्क्स का है और उसके अंदर कौन कौन सा चैप्टर कितने मार्क्स का आ रहा है। और सबसे बड़ी गुड न्यूज ये है कि यार आपके जो स्टार्टिंग के सेवन चैप्टर्स, यानी आपका book one chapter one electric charges and field से लेकर आपका पूरा का पूरा ऑल्टरनेटिंग करंट तक जितने भी आपके चैप्टर्स है, हर एक का मैं पांच पांच मिनट के अंदर की एक छोटी सी सीरीज लेके आने वाला हूं, जिसमें मैं आप लोगों को प्रॉपर बताने वाला हूं कि भाई आपका इस चैप्टर में से ये चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए करना सब कुछ होता है, लेकिन जब लास्ट टाइम revision वाली बात आती है तो उस टाइम पे कुछ ऐसी चीज होती है कि कहीं ऐसा ना हो कि वो चीज मिस हो जाए। आप समझ रहे हो, मतलब फॉर एन एग्जाम्पल अगर मेरा चैप्टर वन है और उसके अंदर मेरे पास पंद्रह टॉपिक्स है और मुझे पंद्रह टॉपिक्स करने हैं, लेकिन मैं जब देखता हूं कि पंद्रह टॉपिक्स में से आ, मैंने तेरह टॉपिक्स कर लिए, दो टॉपिक्स मेरे रह गए गलती से। हमें छोड़ना कुछ भी नहीं है, हमें तो सेवेंटी ऑन सेवेंटी, एक्चुअली सत्तर नंबर का पेपर होता है तो हमें तो सेवेंटी ऑन सेवेंटी ही लेकर आने हैं। लेकिन फिर भी एक होता है ना कि मतलब अगर मान लो गलती से कोई दो टॉपिक रह गए और हमें पता नहीं है और दो वही टॉपिक है जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो फिर ब्लंडर हो जाएगा। फिर वो तेरह टॉपिक्स करने के बाद ना कोई फायदा नहीं होगा। आपने देखा भी होगा, रिलेट भी कर सकते हो, अगर आपने सुना भी होगा इस बात को, क्या सुना होगा आपने, आपको यह लगता होगा कि यार पेपर में तो हम पढ़ के गए थे और एक बच्चा है उसने जो पढ़ा उसके पेपर में वही आ गया, और एक्चुअली आपने जो जो पढ़ा था पेपर में उसमें से कुछ भी नहीं आया, ऑपोजिट आ गया बिल्कुल। तो इसका मतलब हमें बड़ा स्मार्टली काम करना पड़ेगा, हमें ये चीज देखना पड़ेगा कि भाई कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जो हमें जानने हैं, जो हमें मतलब वो बिल्कुल ही नहीं मिस कर सकते। तो क्योंकि सात चैप्टर्स का एक ही वीडियो में लाना फिर वो थोड़ा सा ना मतलब बोरिंग सा हो जाता है, तो इसलिए हम एक छोटी सी सीरीज लेकर आ रहे हैं। उसके हर एक चैप्टर के लिंक्स भी धीरे धीरे आपको प्रोवाइड कर दी जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, वो भी आपको ज्वाइन करना है।
सबसे पहले पहले मैं आपको यार यहां पर यह बताना चाहता हूं कि आप लोगों के जो चैप्टर वन से लेकर चैप्टर नंबर सेवन तक है, आप बात समझना, चैप्टर वन से लेकर चैप्टर नंबर सेवन तक है, इसमें ये आपके कितने मार्क्स के आ रही है, ये जो सात चैप्टर्स है आपके, ये कितने मार्क्स के आ रहे हैं। तो आप देखो एक सर्कल सा बना लेते हैं, ठीक है ना, और इस सर्कल में आपका सेवेंटी मार्क्स का पेपर होता है, ठीक है ना। अब आप कहोगे सर ये तो boards में होता है, तो जित जितने वेटेज का आपका boards का पेपर है ना, उतने ही वेटेज का आपका ये पेपर होता है, यानी सेवेंटी मार्क्स का ही होता है। अब अगर हम boards की बात करते हैं तो boards में क्या होता है कि जो चैप्टर वन से लेकर थ्री तक होते हैं, जो चैप्टर वन से लेकर थ्री तक होते हैं, ये आपके सिक्सटीन मार्क्स का होता है, ये आपका सिक्सटीन मार्क्स का होता है। और chapter four five six seven, chapter four five six seven ये आपका सेवनटीन मार्क्स का होता है। मतलब ये कुल मिला के थर्टी थ्री मार्क्स के होते हैं आपके boards में। अब एक्चुअल में हमें इन्हीं को सत्तर नंबर का खींचना है। अगर ये सात चैप्टर हमारे आ रहे हैं तो हमें इन्हीं को सत्तर का खींचना है। तो क्या हम ऐसा मान के चले कि ये कुल मिला के आपका तैंतीस मार्क्स के आसपास का आ रहा होगा और जो बाकी बच जाता होगा उसमें से ये आपका आ रहा होगा, जैसे कि मान लो आपका थर्टी सेवन मार्क्स का है ना, तो जैसे मान लेते हैं कि लास्ट के चार चैप्टर थर्टी सेवन मार्क्स के हो गए और पहले के जो तीन चैप्टर्स है वो हम थर्टी थ्री मार्क्स के मान के चल लेते हैं, क्योंकि सत्तर नंबर में ये सात चैप्टर्स आपके आ रहे होंगे, ठीक है ना। तो यार ये एक छोटी सी आ, मतलब न्यूज है मेरी तरफ से, जो कि आप लोगों को कैसी लगी एक तो आप मुझे कमेंट में बताइएगा। और इसके साथ साथ यार एक बड़ी न्यूज और है, और वो बड़ी न्यूज क्या है मैं वो भी बता देता हूं आप लोगों को। जैसे कि आप लोगों को पता है कि हमारा जो है ना बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने पढ़ाई अभी तक या तो स्टार्ट नहीं करी है या करी भी है तो revision नहीं करी। देखो आपको पता है यार एक टॉपर और एक एवरेज बच्चे में क्या डिफरेंस होता है, एक ही डिफरेंस होता है, और वो ये है कि पढ़ते दोनों बहुत सही तरीके से। हो सकता है जो एवरेज बच्चा है वो टॉपर से ज्यादा पढ़ लेता होगा, लेकिन एक्चुअल में ये जो एवरेज बच्चा है ना ये revision नहीं करता है, और जब ये revision नहीं करता है तो इसके मार्क्स भी नहीं आते हैं। फिर बाद में मतलब कभी कभार मैंने ऐसा सुना है और आप लोगों को भी लगता होगा कि जो हमारे टॉपर स्टूडेंट्स है ना, घर वाले भी बोलते होंगे सर हमारा बच्चा तो बहुत पढ़ता था, घर पे रोज पढ़ता था। असल में पढ़ने से कुछ नहीं होता है, वो जो आपने पढ़ा है उसको आपने कितनी बार रिवाइज करा है वो बहुत ज्यादा मैटर करता है। अब इधर अगर आपने revision नहीं करी तो तकलीफ में। तो हमारा एक क्रैश कोर्स आ रहा है, ठीक है ना, जो कि आपका टेंथ ऑफ अगस्त से ही स्टार्ट हो गया होगा, और उसके अंदर हम चैप्टर वन से लेकर सभी चैप्टर्स कवर कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि वो जो क्रैश कोर्स है ना वो सभी सब्जेक्ट्स का फिफ्टीन हंड्रेड रुपीस का ही है सिर्फ। और इससे भी बड़ी न्यूज ये है कि फ्रीडम फेस्टिवल चल रहा है जिसमें आप लोगों को इस पे भी ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिल रहा होगा, यानी कि आप लोगों को ये बारह सौ रुपए का मिल रहा होगा सारे subjects, physics, chemistry, maths, bio, English, सभी सब्जेक्ट्स। लिंक डिस्क्रिप्शन में है और ये अवेल करने के लिए आपको कोड वीके आर्मी का यूज करना रहेगा।
अब यार आप लोगों को मेरा ये जो एक इनिशिएटिव है ये कैसा लगा मुझे जरूर बताइएगा कमेंट करके। और अब मिलेंगे सीधा सीधा चैप्टर वाइज वीडियोस पर कि चैप्टर वन में क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, चैप्टर टू में, चैप्टर थ्री में, ऐसे ही सात चैप्टर्स का हम इस तरीके से कर रहे होंगे। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी है my dear students, इसको जरूर अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। मुलाकात करेंगे आपसे आप ही के अगले वीडियो में, तब तक के लिए यार ऑल the very best बच्चों, bye guys, bye all and yes, जय हिंद।